दोस्तों, आपका हमारे Anurag lab 3M YouTube channel में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Microsoft Word में मैक्रो फीचर का यूज कैसे करेंगे। तो गाइज, मैक्रो फीचर की सहायता से आप MS Word में जो एक्शन परफॉर्म करते हैं उन्हें रिकॉर्ड कर सकते हैं और एक की असाइन कर सकते हैं। जब आप वो की प्रेस करेंगे तो वो मैक्रो रन हो जाएगा और उस मैक्रो के अंदर जो एक्शंस रिकॉर्ड हुए थे वो सब चल जाएंगे। तो गाइज, बिना देरी किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हम Word में चलते हैं गाइस, और MS Word में जाने के बाद में व्यू टैब में जाना है हमको। व्यू टैब में जाने के बाद में ये macros का यहाँ पे गाइस फंक्शन है। तो गाइस आपको क्या करना है कि ताज़ा मैक्रो बनाने से पहले आपको ये चेक कर लेना है कि क्या कोई मैक्रो पहले से बना हुआ है क्या। तो व्यू macros में जाना है। व्यू macros में जाने के बाद में गाइस आपको ये चेक कर लेना है कि क्या कोई मैक्रो डॉक्यूमेंट में या नॉर्मल की फाइल में सेव तो नहीं है। तो हमें दो जगह पे मैक्रो चेक करने हैं। सबसे पहले तो डॉक्यूमेंट में, तो ये देखिए यहाँ पे ये नॉर्मल पे पहले से शो कर रहा है। तो नॉर्मल वाली फाइल में अगर कोई मैक्रो है तो वह यहाँ ऊपर शो करेगा। अगर यहाँ पे कोई भी मैक्रो शो करता है तो आप इसे यहाँ से डिलीट कर देंगे। इस एरो पे जाएंगे और यहाँ से इसे डॉक्यूमेंट में चेंज करेंगे इस टाइप से। और डॉक्यूमेंट में चेंज करने के बाद में फिर से यहाँ पे मैक्रो चेक करेंगे। अगर कोई मैक्रो मिलेगा तो यहाँ से उसे हटा देंगे। इस विजार्ड को बंद कर देंगे। इसके बाद में गाइज हम यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारे पास में इस टाइम पे अब कोई मैक्रो नहीं है। तो अब हम ताज़ा मैक्रो रिकॉर्ड करने जा रहे हैं। तो हम यहाँ पे macros में जाएंगे और यहाँ से रिकॉर्डिंग चालू कर देंगे। दोस्तों, इस स्क्रीन पे आपको अपने मैक्रो का नाम देना है। और गाइज यहाँ पे जो मैक्रो बन रहा है उसको बनाने के दो तरीके हैं। पहला तरीका है कि आप उसे बटन के रूप में बना सकते हैं और दूसरा तरीका है कि आप उस मैक्रो के लिए एक कीबोर्ड से की असाइन कर सकते हैं। गाइज आपको यहाँ पे ध्यान देना है ये जो मैक्रो बना रहे हैं हम, ये सेव कहाँ पे हो रहा है, ये नॉर्मल की फाइल में जा रहा है कि डॉक्यूमेंट में जा रहा है। तो इसमें दो ऑप्शंस होते हैं। तो अगर आप इसमें नॉर्मल वाली पे रखोगे तो ये हमेशा के लिए सेव हो जाएगा। तो आपको मैं ये दोनों टाइप से करके दिखाता हूँ। मैं एक बार इसे नॉर्मल में सेव करूंगा और बटन बनाने जा रहे हैं इधर इसकी, तो एक बटन बनाएंगे और इसको नॉर्मल में सेव करेंगे। तो बटन पे क्लिक किया है, इस टाइप का विजार्ड आएगा गाइस आपके सामने। आपको इसे सेलेक्ट करना है और यहाँ से ऐड कर देना है। क्विक एक्सेस बार पे, क्विक एक्सेस टूल बार में ये जो मैक्रो बना है ये ऐड हो जाएगा।
ऐड कर दिया, ओके कर दिया। और गाइस इसके बाद में आपको व्यू टैब के लास्ट में जो ये एरो आता है, इस एरो पे जाना है। और गाइस अगर आपके कंप्यूटर में क्विक एक्सेस बार शो नहीं करता तो आप उसे यहाँ से कॉर्नर से जाके चालू कर पाएंगे इस टाइप से। तो जो वो बटन होगा वो आपको यहाँ पे शो कर जाएगा। तो गाइज आप देख पा रहे हैं कि मैक्रो की रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है। मैं होम टैब में जाता हूँ और अपने टेक्स्ट के फॉन्ट का साइज़ जो है थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। हम इसका साइज़ यहाँ से बढ़ा रहे हैं और यहाँ पे जो लैंग्वेज है मेरी, जो फॉन्ट का फेस है, उसे मोनो टाइप कर रहे हैं, मोनो टाइप कॉर्सिवा। तो इस टाइप से ये मैंने फॉन्ट का साइज चेंज किया है और मैंने फॉन्ट का फेस चेंज किया है और यहाँ से इसको बोल्ड किया है। ये जो फॉर्मेटिंग की सेटिंग है ये सब एक्शन में रिकॉर्ड हो चुकी है। आप जब व्यू में जाएंगे तो वहाँ पे अपने मैक्रो में जाके जो रिकॉर्डिंग हो रही है उसको स्टॉप करना होगा इस टाइप से। स्टॉप कर देने के बाद में गाइस, चूंकि ये हमने नॉर्मल वाली फाइल में सेव किया था, ये हमेशा के लिए हमारे कंप्यूटर में सेव हो चुका है। तो अब क्या करना है, इस MS Word को एक बार ऊपर से बंद कर देंगे, डोंट सेव पे क्लिक कर देंगे और दोबारा से वर्ड खोलेंगे। दोबारा से जब हम MS Word खोलेंगे तो चूंकि ये सेटिंग जो है वो नॉर्मल में सेव हुई थी तो ऑटोमेटिकली वो मैक्रो जो है MS Word में चल रहा होगा। तो यहाँ से मैंने ओके पे क्लिक किया है। देखते हैं गाइस MS Word स्टार्ट होने का इंतजार करते हैं। दोस्तों MS Word खुल जाने पर व्यू टैब में जाना है और व्यू टैब में जाके जो ये लास्ट में एरो का साइन है, इस एरो के साइन पे जाना है और यहाँ पे show quick access tool bar enable कर देना है। तो आप देख पाएंगे कि आपको यहाँ पे क्विक एक्सेस टूल बार में जो आपने मैक्रो बनाया था वो यहाँ पे शो करेगा। अगर आप इस मैक्रो की बटन पे एक बार क्लिक कर देते हैं तो वो मैक्रो जो आपने सेव किया था वो इस पे रन हो जाएगा और जो भी सेटिंग्स आपने इसमें सेव की थी वो आपके MS Word पे डायरेक्ट अप्लाई हो जाएंगी। ये देखिए गाइज, हम इसे मैनेज कैसे करेंगे, तो इस बटन पे जाएंगे और मोर में जाएंगे, मोर कमांड्स पे। मोर कमांड्स पे जाने के बाद में गाइज आपको यहाँ पे ये बटन शो कर रही होगी क्विक एक्सेस बार पे, ये वाली बटन। इस बटन को गाइज यहाँ से हम हटा देंगे। ओके पे क्लिक किया है और इसके बाद में गाइस जो हमने मैक्रो बनाया था बटन के रूप में उसको भी हटा रहे हैं। तो व्यू में गए और यहाँ से macros में गए और यहाँ व्यू मैक्रो में गए। व्यू मैक्रो में जाने पर आपको यहाँ पे शो कर रहा है कि ये देखिए, ये नॉर्मल वाली फाइल में एक मैक्रो है और डॉक्यूमेंट में कोई भी मैक्रो नहीं है। तो मैं नॉर्मल वाली फाइल में जो बटन वाला मैक्रो है मेरा, मैं इसे यहाँ से हटा दूंगा, यस।
और क्लोज किया है और इस बार मैं आपको ताज़ा मैक्रो बना के दिखाता हूँ जो कि कीबोर्ड से चलेगा। पिछली बार बटन से दिखाया था। तो गाइस चलते हैं और न्यू मैक्रो रिकॉर्ड करते हैं यहाँ से। हम जब यहाँ पे जाएंगे तो हमें इसका नाम देना है और नाम देने के बाद में गाइस हमें सबसे पहले क्या करना है, ये फैसला कर लेना है कि आप इस मैक्रो को सेव कहाँ करना चाहते हैं। तो अगर आप इसको नॉर्मल वाली फाइल में सेव कर देंगे तो ये हमेशा के लिए सेटिंग जो है ये MS Word में सेव हो जाएगी और आप अगर इसे केवल इस डॉक्यूमेंट में सेव करते हो तो ये मैक्रो केवल इसी डॉक्यूमेंट में ही चलेगा। तो पिछली बार मैंने नॉर्मल में किया था, इस बार मैं इसको डॉक्यूमेंट में सेव करूंगा। तो मैं कीबोर्ड पे क्लिक करता हूं इस बार। अब इसके बाद में ये आपसे एक की असाइन कराएगा। तो गाइज आपको यहाँ पे फिर से ध्यान रखना है कि जो सेव चेंजेस इन में यहाँ पे ये नॉर्मल शो कर रहा है, क्योंकि हम चाहते हैं कि ये डॉक्यूमेंट में सेव हो तो हमें इसको दोबारा से फिर से यहाँ पे डॉक्यूमेंट में कर देना है और इस बॉक्स में आना है। यहाँ पे आने के बाद में गाइस आपको अल्ट वन टाइप करना है। अल्ट वन, अल्ट वन करने के बाद में आपको असाइन पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही असाइन पे क्लिक करेंगे ये इस बॉक्स में ऐड हो जाएगा और ये जब इस बॉक्स में ऐड हो जाए तो आपको यहाँ से इसे क्लोज कर देना है। तो आप देख पा रहे हैं कि हमारे डॉक्यूमेंट में मैक्रो की रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो मैं क्या करूंगा, मैं होम टैब में जाता हूं, मैं कुछ फॉर्मेटिंग चेंज कर देता हूं जिससे कि मैं आपको दिखा पाऊं। तो मैं यहाँ पे इटैलिक किया है और यहाँ से इसका ये फॉन्ट जो है, फॉन्ट फेस जो है, ये चेंज करते हैं। तो हमने इसमें एक फॉन्ट फेस भी चूज कर लिया है। हमने इसमें इटैलिक, अंडरलाइन, साइज और फॉन्ट फेस चेंज किया है इसका। और ये सब चेंज करने के बाद में व्यू टैब में जाएंगे गाइस और ये जो हमने फॉर्मेटिंग में चेंजेस किए हैं इसकी रिकॉर्डिंग हो चुकी है और अब हम इसे यहाँ से स्टॉप कर देंगे। तो चूंकि ये इसी फाइल में सेव हुआ है मैक्रो, तो गाइज हमें इम्पोर्टेंट बात क्या याद रखनी है कि हमें फाइल पे जाना है और इस फाइल को मैक्रो इनेबल्ड डॉक्यूमेंट में सेव करना है। यहाँ पे सेव एस में जाएंगे हम लोग, यहाँ से ब्राउज करा लेंगे। ब्राउज कराने के बाद में इसको डेस्कटॉप पे सेव करेंगे। याद रखेंगे कि टाइप में जो है वो मैक्रो इनेबल्ड डॉक्यूमेंट होना चाहिए। चलते हैं हम लोग सेव करते हैं इसको। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सेव एज टाइप में जाना है और यहाँ पे मैक्रो इनेबल्ड डॉक्यूमेंट चूज कर लेना है और अपनी फाइल का नाम दे देना है और फाइल को डेस्कटॉप पे सेव कर लेना है इस टाइप से। सेव करने के बाद में दोस्तों चलते हैं जो हमने ये फाइल बनाई है, इस फाइल में जो मैक्रो सेव किया है इसे मैं रन करके दिखाता हूँ। तो ये डॉक वन वाली फाइल को मैं खोल रहा हूँ। दोस्तों जब मैं अपने डॉक्यूमेंट वाली फाइल को खोलता हूँ जिसमें मैक्रो है, तो यहाँ पे हमें टॉप पे एक वार्निंग आती है, security warning, macro have been disabled. तो आपको क्या करना है, चूंकि इसमें मैक्रो है तो इसको यहाँ से इनेबल कर देना है। और इसके बाद में गाइज मैं यहाँ पे आपको शो करता हूँ कि मैं अगर अल्ट के साथ में वन प्रेस करता हूँ तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये रन हुआ है हमारा मैक्रो। जो भी उसमें रिकॉर्डिंग हुई थी फॉर्मेटिंग की, वो उसने यहाँ पे चेंज कर दी हैं। तो ये जो मैक्रो है ये केवल इसी फाइल में ही चलेगा और जब भी इस फाइल को खोलेंगे तो सिक्योरिटी वार्निंग आएगी और आपको उस सिक्योरिटी वार्निंग से इनेबल करना पड़ेगा। तो दोस्तों जब जब आप इस डॉक्यूमेंट को खोलेंगे तो आपको टॉप पे एक सिक्योरिटी वार्निंग आएगी, जो कि आप व्यू टैब में एक मैसेज बार का ऑप्शन होता है, आप उसे वहां से उस सिक्योरिटी वार्निंग को डिसेबल या इनेबल कर सकते हैं। अगर आप नहीं चाहते कि उस सिक्योरिटी वार्निंग को आप देखें तो आप व्यू टैब में मैसेज बार से जाके उसे बंद कर सकते हैं। तो आपको मैंने मैक्रो बना के दिखाया, जो कि एक बार नॉर्मल की फाइल में सेव किया, एक बार सेम डॉक्यूमेंट में सेव किया। आपको गाइज याद रखना है कि अगर आपके द्वारा बनाई गई किसी MS Word की फाइल जिसमें कि कोई मैक्रो सेव है, अगर आप किसी पेन ड्राइव या किसी माध्यम से आप उसको किसी दूसरे कंप्यूटर में ट्रांसफ़र कर देते हैं तो यह फाइल उस कंप्यूटर के लिए मैक्रो वायरस का काम करेगी और उस कंप्यूटर पे कुछ कीबोर्ड की बटन्स काम करना बंद कर देंगी। तो गाइज आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको इसी टाइप के टेक्निकल वीडियोस देखना पसंद है तो आप हमारे Anurag lab 3M YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका अपना दोस्त अनुराग पांडे, आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।